शिरिया काड तक सैब दे कार्ज कारी जतेदार ग्यानी हार्प्री सिंग दी सजी पीसी दे सौ सलाश ताब दी समागम दे मंच तो तकरीव दे हर पासे चर्चे हन पंत कते स्यासी तिरा जतेदार साब बलनों बादल दल दे बुलारे वांग पेश और तो नराज हन दढ़ खा कि किमे सिखा दी राईशी लीडर्शिप ने तार्मिक लीडर्शिप नू आपनी पकड बीच जगड रख्या है जिसनू जतेदार साहब दी ये तकरीर बाखो भी ब्यान कर रही है जते बंदी दा मननाय के शिरोमनी कमेटी दा बादली करण ही संस्ता दे निगारली जिमेवार है जते बंदी दे परदान हरपाल सिंग चीमा ने कहा कि अकाली दल दी राईशी ताकत सामे बेबस ग्यानी हारपी सिंग ने आपने आपनू अकाली दल बादल दे बुलारे दलजी सिंग चीमा दे पदर ते लिया खड़ा कर देता है जिस दी ड्यूटी पार्टी दे हेत सुरख्यत करना है। अपने पाशन मौके अकाली दलनू पंजाब तो पंथ दा सफर अराम करन दी नसीहाद देती है। जाते दार श्रोमनी कमेटी अधे अकाली दल दे अंदर दियां उन्ताईया अते गल्तियां दी निशान दे ही करदे अधे उन्हाणू द्रुस्त करन दी ताकीर करदे। उन्हाने कहा के सवदा सादरू माफी देन तो लेके 308 लापता पावन सरूप तक दियां कटनामाने ना सिर्फ सिखा नू शर्मसार कीता है बलके श्रोमनी कमेटी नू भी ग्रहन लगाया है। उन्हा कहा के श्रोमनी कमेटी आपना वकारते प्रोसा सिख मना मिचो गवाच चुकी है। अपनी निजी जगीर बना लिया है, हाला के उन्हें ने यहिदार साब दे ब्यान नू एक अकाली दल बादल नू जगाउन वला करार देता है। उन्हा कहना है कि ग्यानी हार्प्री सिंग ने आपनी तकरीर विच अकाली दल बादल नू पंथ पहला ते फिर पंजाब दिया मंगाने जोजन लिक्या है। क्योंके जथेदार जान चुके हन के बादल दल पंथ नाड़ों टोट चुका है, अधि सिर्फ सत्ता दा सुख पो गल्ले ही पंजाब दर राग छेड़दा है, परंद्रों पंजाब दा भी नहीं बनया है। मैं समझ दमा कि जथेदार साब दे लेक्चर ने उन्टा स्वाल अकाली दल दे और उधी बादल परवार्दी लीडर्शिप के खड़े करते ते ने। जथेदार साब ने आखिया है कि घुन अकाली दल नूँ पंथ तो पंजाबा लाना पहेगा। यह दा मतलब है पहले पंथ नल तो खा दे के यह जड़ी बादल परवार्दी लीडर्शिप क्योंकि मैं अकाली दल नी कमांगा। अकाली दल नल लोका नूँ प्यार है। इस प्रवाल नल प्यार नी जेड़े आज मालक बढ़े बैठे ने अकाली दल दे। क्योंकि इना ने अकाल्थकर साब होगे श्रोमनी कमिट्रियों में सब नूँ पर दिया। जीके ने कहा कि तीस साल तो बादल परवार ने अकाली दल पंजाब दे पंथ नूँ अपनी निजी जगीर बना रख्या है। जिसनों हून जतेदार बलों असिद्धे तरीके नार सब कार करके बावला नो नसिया दिती जा रही हैं। मोदी सरकार नो जतेदार बलों EVM सरकार दासन उते चुटकी लेंदे कोई जीके निके हैं। जतेदार साब ने जड़िया करना कीतिया ने सानु उस्ते मोर लानी चाहिए। लेकिनो गलारा मकलब जरूर सानु अग्य कटना चाहिए था कि जतेदार सब क्या की रही हैं। अपने पिता दे उल्ट सी। मैं समझता बिल्कु ठीक कही है। लेकिन जे बेटा नलायक निकल जावे। जे बेटा गुरू ग्रन साहब भी राखी न कर सके। जे उना दे कोई जो तो बेद भी हुंती है गुरू ग्रन साहब भी डेरें वननों सरकार तो अड़ी होवे। मैं समझता कि ऐसा बेटा मानों हेकना लाकर रखना चाहिए। कि ये ठेका चुकलिया कि बादल परवार जेड़ा है गार इन्हों एड़ी पीसी हमेशा बचाएगी। क्रोणा अरबर मैंने बचान वास्ते इन्हों अक्सीजन देन वास्ते रेगी। अरब होकम नों सर मत्ते परवान कीता है। उन्हा कहा के मैं जादेदार नों एपतर एक पंजाबी अदे सिक्क होण दे नाते लिख रहे हां हां। तुसी श्रोमनी गुर्दुरा प्रवंद कमेटी वरगी महान संस्ता नूं बादल दाल नाल जोड के उसदा निरादर करन दा कार्ज कीता है। बादल दाल ओ दाल है जिस दे कार्ज काल दावरान सिक्क हां दे सर्ब ओच ग्रंथ सिरीगुरु ग्रंथ साथ दी ब्यादबी होई। किड़न तो गुरेज करो अधे कार तक सैब दी मर्यादा अधे मान नू बहार रखो गलोब एडवाइस ओवर सिध एजूकेशन ते इमिगरेशन कंपनी हागी है सानू पैंती साल दा एक्सपीरियंस है अधे बच्चानो उना दे प्रोग्राम सेलेक्शन ते स्कॉलर्शिप्स विच हल्प करने है अधे बच्चानो अपटू 50 लैग तक स्कॉलर्शिप्स लेगे देतिया हूई है अधे बच्चानो वीजा, एलो आर, सोपी छिज हल्प करने है ते पोस्ट लेंडिंग सर्विसिस विच एरपोर्ट पेकप ते उना दी टेंपरेरी एकमोडेशन दा इंतजाम भी करने हाँ जेकर तो आनू साधा एह अप्राला चंगा लगा है ता इसनू लाइक करो शेर करो अधे साधे यूटूब चैनल नू सब्सक्राइब करो